हे एवरिवन मैं पूजा, वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल क्यूजिन फेस्ट, जैसा कि आप सभी जानते हैं, फेस्टिव सीजन के सुरुआत हो चुकी है, और फेस्टिव सीजन हो या फेस्टिवल, बीना स्वीट डिशिस के अधूरी है, ऐसे मैं आज मैं आप नई रेसिपी की नोटिफिकेशन बिना रुकावट आप तक पहुंसती रहे, तो चलिए वीडियो की सुरुआत करते हैं, सबसे पहले हम बना रहे हैं ब्रेड मलाई रूल, इसके लिए हम पहले रबड़ी तयार करेंगे, रबड़ी तयार करने के लिए मैंने गैस पे 1 लिटर दूद को उबालाने के लिए चड़ा दिया है, मीडियम फ्लेम पे पहले हम दूद में एक अच्छी से उबालाने देंगे दूद में एक अच्छा से उबाला चुका है अब हम यहां गेस का फ्लेम लो कर देंगे लो फ्लेम पे दूद को तब तक उबालेंगे जब तक कि यह घट के बन थर्ड ना हो जाए इसके उपर जमने वाले मलाई को हम इस पुचुला के हेल्प से साइट्स में करते जाएंगे दूद हमारी घट के वन थाड हो गई है इसी स्टेज पर मैं इसमें एट कर रही हूँ कुछ केसर के धागे और साथ में यलाइची पॉडर अब बीना केसर के धागों के भी इसे बना सकते हैं और इसे डाल के अच्छे से मिला लेंगे इससे हमारी रबडी में कलर अच्छा आएगा आप चाहे तो लेमन फूड कलर भी यहां पर यूज कर सकते हैं इसके साथ ही अब मैं यहाँ पर इस मैं एड़ कर रही हूँ वन फोर्थ सुगर पॉडर और साथ में कुछ ड्राइ फ्रूट्स जिसमें पिस्ता और बादाम है और साथ में काजू इन सबी चीजों को साथ में मिलाके 2-3 मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे उसके बाद गैस को बंद कर देंगे 2-3 मिनट तक मैंने सारी चीजों को अच्छे से पका लिया है अब मैं यहाँ गैस को बंद कर दे रही हूँ अब रबडी को ठंडा होने के लिए रख देंगे साइड में और जब ठंडी हो जाएगी तो एक बाउल में इसे निकाल के फ्रिज में रख देंगे क्योंकि रबडी ठंडी ही अच्छी लगती है अगर आपको रबडी ठंडी नहीं पसंद है तो आप इसे बाहर ही इक बरतन में निकाल के रहने दे अब हम ब्रेड मेराई रोल के लिए इसकी फिलिंग रेडी करेंगे इसके लिए मैंने यहाँ पर वन थर्ड कप मिल्क लिया है और साथ में एक कप मिल्क पॉर्डर लिया है इन दोनों चीजों को आपस में अच्छे से मिलाएंगे इसमें एक भी लंप्स नहीं रहने चाहिए अच्छे से इसे ब्लेंडर से मिलाएंगे आप चाहिए तो चम्मच का भी यूज कर सकते है इनने अच्छे से आपस में मिलाने के बाद इसे हम पकाएंगे फिलिंग रेडी करने के लिए मैंने गैस पे कड़ाई चढ़ा कर उसे गर्म कर लिया था और उसमें दो चम्मच अंसॉल्टेड बटर एड़ किया है 30-2 मिनिट में ही एक अच्छी से डो रेडी हो जाएगी मैं यहां चीनी के इस्तिमाल नहीं करूंगी क्यूंकि मिल्क पॉडर ओर अलरेडी काफी मीठा होता है और हमने जो रबरी रेडी की है वो भी मीठी है आप चाहे तो चीनी के इस्तिमाल कर सकते हैं यह देखे फ्रेंट्स हमारे मिल्क पॉर्डर की डोर रेडी हो चुकी है अब हम यहां गैस को बंद कर देंगे और उसके बाद ब्रेड मलाई रोल बनाना इस्टार्ट करेंगे पहले इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे आप चाहे तो बजार में जो रेडी मेट मावा मिलता है उससे भी ब्रेड मलाई रोल बना सकते हैं ब्रेड मलाई रोल बनाने के लिए यहां पर मैंने कुछ ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं अब हम एक ब्रेड के स्लाइस को लेके ना चारों तरब से ब्रेट को घुमाते हुए इसके साइट्स को कट करके निकाल लेंगे मिल्क पाउडर की मावा या डो जो हमने रेडी की थी वो ठंडी हो चुकी है और यहां पर मैंने फ्रिज से रबडी भी बाहर निकाल ली है अब मैं मिल्क पाउडर के डो से एक डो कट करके उसे सिलिंडर साइज का सेब दूँगे एक छोटी से डो को हम कट करेंगे और उसे सिलिंडर की साइज का सेब देंगे और सेब देने के बाद इसे एक प्लेट में रख लेंगे अब हम ब्रेट के एक स्लाइस को लेंगे जिसके किनारों को हमने कट कर लिया था और बेलन के हेल्प से इसे पतला बेल लेंगे दोनों और से घुमाते गवे ब्रेट को पतला जरा बेल लेंगे उसके बाद इसमें फीलिंग को एड़ करेंगे अब हम इसमें filling add करेंगे filling को हम bread के किनारों में रखके इस तरह से roll करेंगे और sides में brush की help से जो rubbery ready की थी उससे लगाएंगे दोनों और इसे लगा लेंगे और इसके बाद roll को फिर से घुमा देंगे इससे roll असानी से आपस में चिपक जाएंगे और इसी तरह से अपने बाकी के bread roll को ready करेंगे मैंने यहाँ पर चार bread roll ready किया है अब मैं इसके उपर रबडी add कर रही हूँ रबडी को चारो और bread के उपर डालेंगे अच्छे से इसे फैलाते हुए चारो और से रबडी को bread के उपर add करेंगे तो ये देखिए friends हमारे फटाफट से त्यार होने वाली मूँ में घुल जाने वाली bread roll पूरी तरह से ready हो चुकी है एंड में मैंने इसकी garnishing थोड़े से dry fruit से किये है तो इस festive season आप भी से try करना ना भूले अब हम बनाएंगे ब्रेट की ही एक और मिठाई यानि कि ब्रेट चम चम इसकी लिए सबसे पहले हम सुगर सीरप ready करेंगे इसकी लिए मैंने gas पे कढ़ाई चड़ा कर आधी कप चीनी और आधी कप पानी एट किया है और पांच मिनट के लिए इसे medium flame पे उबालेंगे हमें यहाँ कोई तार वाली चासनी रेडी करनी है बलकी चासनी में एक ठीकन साजाए इस तरह की चासनी हमें यहां पे ready करनी है चीनी अच्छे से यहां पे melt हो चुकी है अब मैं यहां पे आड कर रही हूँ एक चमच गुराब जल इससे सुगर सिरफ में फ्लेवर काफी अच्छा आएगा और साथ मैं एड़ कर रही हूँ आधे निम्बू करस इन दोनों चीजों को डालने के बाद सिरफ में अच्छे से मिला लेंगे इसके साथ ही मैंने एड़ किया यहाँ पर केसर की कुछ धागे और हरी इलाइची को मैंने कुछ दरदरा कूट लिया था वो इन्हें भी आपस में अच्छे से मिला लेंगे और एंड में मैं यहाँ पर एड़ कर रही हूँ लेवन फूट कलर आप चाहे तो पीना फूट कलर का भी इसे बना सकते हैं फूट कलर यूज करने से हमारे चमचम का कलर काफी अच्छा आएगा यह दिखने में काफी अच्छी लगेगी ब्रेट की चमचम मिठाई बनाने के लिए ब्रेट की एक स्लाइस लेंगे और एक धक्कन के हेल्प से इसे गोल-गोल कट कर लेंगे कट करने के बाद इसके साइट्स को हम अलग कर लेंगे एक ब्रेट की स्लाइस से जितने भी आपके कट निकलते हैं उसे निकाल लीजिएगा यह हमारी त्यार कीवी सुगर सिरफ और साथ में यह डेसिकेटेड कोकोनट इससे हम ब्रेट की चंचंग की कोटिंग करेंगे यहाँ पर मैंने ब्रेट की स्लाइस लिया जिससे हमने कट किया था इसके उपर इससे स्टफिंग को रखा है फिर से ऊपर से एक और ब्रेट की स्लाइस को रखेंगे और इससे सुगर सिरफ में डिप करेंगे दोनों और से घुमाते हुए अच्छे से डिप कर लेंगे उसके बाद इसे सुखे नारियल की बुरादे से इसकी कोटिंग करेंगे दोनों और से इसकी अच्छी से कोटिंग कर लेंगे और इसी तरह से अपने बाकी के ब्रेट के चमचम को रेडी करेंगे और इसे साइड में एक प्लेट में रख देते हैं तो ये देखे फ्रेंड्स हमारे बेट के चम-चम मिठाई बिल्कुल रेडी हो चुकी है अब हम बनाएंगे टेस्टी हेल्दी सुगर फिरी मखाने की बर्फी जिसे हम बनाएंगे गुड़ से इसके लिए मैंने गैस पे कड़ाई चड़ा दिया है और इसमें एड किया है एक कप मखाने इसे हम ड्राय रोष्ट करेंगे क्रिस्पी होने तक मिडियम फ्लेम पे चमस घी में मखाने को रोष्ट कर सकते हैं मखाने हमारे यहां पर अच्छे से रोष्ट हो चुके हैं और क्रिस्प हो चुके हैं अब हम इसे एक बरतन में निकाल लेंगे और ठंडा होने के बाद ग्राइंडर में डाल कर इसका एक पौडर रेडी कर लेंगे जिस कड़ाई मैं आधे कप मुंख़ली डाल के उसे वी रोष्ट करूँगी जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए क्रिस्पी होने तक इसे रोष्ट करेंगे बीच-बीच में इसे हम पाउडर त्यार करेंगे और अब मैं इसी कड़ाई में लगभग दो चम्मच मस्क मैलन सीड यानि खरबुजे के वीच को आट कर रही हूँ और उसे भी ड्राय रोष्ट करूँगी बस कुछ सेकेंड्स के लिए मैं इसे ड्राय रोष्ट कर लोगी अब हम त्यार करेंगे गुड़ की चासनी इसके लिए मैंने यहाँ पे वन थर्ट कप गुड़ लिया है जिसे मैंने टुकडो में तोड लिया था आप चाहे तो यहाँ पे गुड़ के पाउडर कभी इस्तिमाल कर सकते हैं और साथ ही मैं एड किया है एक चमच पानी गैस का फ्लेम हम यहाँ पे लो रखेंगे और लो फ्लेम पे गुड़ की चासनी को रेडी करेंगे हमें यहाँ कोई तार बाली चासनी नहीं रेडी करनी है बस गुड़ हमारा यहाँ पे अच्छे से मेल्ट हो जाए बस ऐसी ही चासनी हमें यहाँ पे रेडी करनी है चासनी हमारी हाँ पे रेडी हो चुकी है अब मैं इसमें एड कर रही हूँ मुंपफली और मखाना का पाउडर जो हमने रेडी किया था और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कब देशी केटिड कोकोनट यानि सूखे नारिल का बुरादा और इन सारी चीजों को आपस मैं अच्छे से मिला लेंगे इसके साथ ही मैं इस मैं एट कर रही हूँ एक चमच घी इससे हमारे मिठाई में टेश्ट काफी अच्छा आएगा और इसके साथ ही मैं एट कर रही हूँ दो चमच दूद इससे हमारे मिठाई में बाइंडिंग अच्छी आएगी सारी चीजों को डाले के बाद फटाफट से हाथों को चलाएंगे और आपस मैं सारी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे मिलाने के बाद हम यहां गैस को बंद कर देंगे यह देखिए फ्रेंट सारे चीज़ों को हमने अच्छे से मिला लिया है और अब यहां पर हम गैस को बंद कर देंगे मखाने की बरफी बनाने के लिए एक ट्रे पे मैंने बटर पेपर रख लिया है और उसे घी से ग्रीस कर लिया है अब इस पे हम अपनी मखाने की अस्टफिंग को रखेंगे और इस पैचुला के हल्प से चारो और इसे फैला लेंगे आप इसकी जगह पे प्लेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं प्लेट को घी से ग्रीस करके मखाने की स्टॉफिंग को आप रख सकते हैं इस तरह से चारो और फैला लेंगे मैंने चारो और इसे फैला लिया है और अब इसकी उपर गानेशिंग कर रही हूँ खरबूजे की बीच से आप चाहे तो ड्राइफ रूट भी इस्तेमाल कर सकते हैं और उपर से एस पेचुला की हल्प से इसे दबा देंगे अच्छे से और नाइफ के हैटकरकश इसकेस के लिए इसे सेट होने के लिएुए छोड़ देंगे आप यहाँ पे कटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जादा थंडी हो जाने पे यह ठीक से कटीगी नहीं इसलिए जब यह हलकी गर्म हो तभी इसे बर्फी का सेप देंगे बर्फी का सेप आप अपने हिसाब से बड़ी छोटी रख सकते हैं तो यह देखे हें तक हमारी तेस्टी हील्डी सुगर फिरी मघञान भर्फी रेडी है यह खासकर हेल्थ कॉन झेज लोगों के लिए हैं तो आप भी इस फेस्टिब सीज़न इस बर्फी को ट्राइए करें तो ये देखे फ्रेंड्स हमारे टेस्टी इजी होममेट स्वीट इसे रेडी है हेल्दी मखाना बर्फी ला जबाब चम चम और मुँ में घुल जाने वाली मलाई रोल तो आप किसका वेट कर रहे हैं इस फेस्टिब सीजन आप भी इसे ट्राइ करें और अपने फैमिली और फ्रेंड को सर्प्राइज दे साथ ही साथ अपने फीडबेक को भी मेरे साथ सेयर करें वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में तिल दन, तेक कर, बाई!